तो आज हम आपके सामने लाए है एक नेया टॉपिक जो कि 6th क्लास का है Mathematics का टॉपिक है और पता है वो टॉपिक क्या है सबसे इंपोर्टेंट टॉपिक है जो कि आपने सुना होगा Roman Numbers Roman Numbers आपने देखा भी होगा जब कभी आप अपनी क्लास में जाते हो इस को लिखा रहता है अधार ग्यां करते हैं और इसmost को क्या बोलते हैं इस आई हम वोई देखेंगे यह Roman numbers कैसे क्या क्या दिनोड करते हैं यह Roman symbol इनका मतलब क्या क्या है ठीक है अब हम देखेंगे इन Roman numbers को हम अपने normal numbers यानि की Hindu Arabic numbers में कैसे convert करें हम इसको अपने वाले numbers से Roman numbers को कैसे relate करें इन numbers को अगर यह हम कैसे पहचाने की यह वाला नंबर क्या है आज हम वहीं सीखेंगे यह रोमन नंबर कैसे बनाए जाते हैं ठीक है दोस्तों ठीक है सुदेंट्स मेरे साथ बने रहो और मैं आपको दिखाने वाला हूं यह रोमन नंबर का जादू ओके सो रोमन नंबर में ऐसे कौन-कौन से सिंबल है जो की हूज होते हैं ठीक है ओके सबसे पहला रोमन नंबर अब हम पहले ना रोमन सिंबल सिखेंगे कौन-कौन से है आई-वी ध्यान से देखो बच्चो आई-वी-एक्स आई-वी-एक्स एल-सी बी-एम देखो बच्चो आई-वी-एक्स एल-सी-डी-एम ठीक है बच्चो द्यान से देखो इस आई का मतलब होता है वान यह तो हमारा होता है रोमन ध्यान से देखो यह तो हमारे रोमन सिंबल है और इनके कर्सपोंडिंग जो हमारे इंडियन जो हमारे हिंदू-एरबिक नमबर्स होते हैं वह कौन से होते हैं देखो अब यह हिंदू-एरबिक नमबर्स मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिग दिया बच्चो इसका तो आई का मतलब होता है वान एक वी का मतलब होता है हमारा फाइब एक्स का मतलब होता है टैन एल का मतलब होता है फिफ्टे C का मतलब होता है 100 और D का मतलब होता है हमारा 500 और M का मतलब होता है हमारा 1000 1000 और यह जगह कम पड़ गई मैं दुबार दितेता उसको वान जीरो जीरो और जीरो ठीक है बच्चो अच्छा सो अब हम यह देखेंगे अब आपने देखा रोमन नंबर्स यह होते हैं दो रोमन सिंबल बहुंचा आई वी एक्स ऐल सी डी अम अब इसमें से जो आई का मतलब वतार वन वी का मतलब वतार फाइव एक्स का मतलब 10 का मतलब 50 का मतलब हेंड्रेड डी का मतलब 500 का मतलब 1000 अब ध्यान से देखना वाचो इसमें जो आई एक्स कि सी अ एम कि यहां से देखो कि यह सब वाले हैं वन वन जीरो वन डबल जीरो वन प्रिपल जीरो कुन कुन से आई एक्स सी एम जोके 10 के मल्टिपल से ठीक है वान टैन हंड्रेड थाउजन कुन कुन से आई एक्स सी और एम अब इसका जो मैं बोल रहा हूं इसका यूसेज आएगा जब हम इसके रूल समझेंगे अब अब हमें कोई नंबर बनाना तो उसके नह कुछ रूल सोते हैं अब हम अगर इसको पूरा समझना है रोंट नंबर उनमर कैसे होते हैं इसको लिखत निकां को तरीका होता है इसमें रूलस रिफाइब है उससे रूल से पहले मैं आपको इत और बताना चाहता हूं पहले मैं आपको फिक दोची समझाना चाहता हो थीक है और कि मेन आपको चीज बताना है इसमें बार होता है बार कि बार समझतो हो वार एक ऐसे बनाहने जाता है ये क्या चैसे आछिपट होता है अब और यह ज़्यादा दो ही 2 만들어 बनाती है कि एक तो वी वी के उपर बनाई जाती है जब अगर वी के उपर बार बन जाता तो इसका मतलब होता है हमारा जोरूर्च यह अपन existing और यह का मतलब तो यह जाता है कि कर विच्छो द्हान लगना बार शुर्स यह है है हे और ऐसे एक और होता है बार इसका क्या मतलब हुआ है इसका मतलब हुआ यह एक्स का मतलब टैन और बार अलग गया तो वह बन गया हमारा 10,000 ठीक है बच्चो बार क्या गाम करता है हमारा 1000 से 1000 से कर देता है नंबर को ठीक है ठीक है अगर कोई बार आपको दिखता है तो आप उसको उस वाले नंबर को मल्टिप्लाइ कर दोगे थ्री टाइम्स ऑफ टैन्स यानि कि 1000 से वी का पर बार लगा तो याद राएगा बार क्या मतलब होता है ओके वेड़ी ओके बच्चो तो अब हम जाएंगे रूल के ऊपर थीक है बच्चो रूल्स बहुत कि जो होती है यह हमें सिखाएगी इस रोमन नंबस को कैसे खेला जाता है हम रोमन के साथ कैसे खेलेंगे कि रूल लिस्ट आ गई तो हमें रूल लिस्ट पता चलिए है सबसे पहला रूल क्या होगा सबसे पहला रूल यह होगा कि इसमें में कौन से कौन से सिंबल ऐसे हैं जो कि रिपीट हो सकते हैं अब कौन कौन से से की हो सकते हैं वो हो सकते हैं आय Jest यह हमारेत स्य आपको दिखाने के लिए यह भी रह सकता है इस ऊबर हो सकता है और यह जो बाकि बचे में V, L, D यह कभी रिपीट नहीं होता है ठीक है तो हमारे जो रूल लिस्ट में आता है ना तो हमारे जो रूल लंबर वन में आता है उसके न तीन पार्ट है रूल नंबर बनने कि कि पहला तो रूल यह है कि अगर कोई नंबर रिपीट होता है सबसे पहले जो रिपीट होता है अगर कोई भी नंबर रिपीट होता है अगर कोई भी सिंबल रिपीट हो रहा है उसका मतलब क्या है ठीक है अगर मैंने मानलो लिख दिया आई आए आई आई ऐ इसका मतलब होता है कि अग्धन हो रहे हैं इसका मतलब एडििशन हो रहा है वो नम्बर यानी कि 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 इकोल स्टू 3 कि यहां पर रिपीट होने का मतलब होता है एडिशन है ठीक है और रिपीटीशन मीन्स यहां इस बहले वाला इस मैं आपको दिखा लेता हूं को विटेशन इटोस्टू आडिशन इसका मतलब होता है एडिशन घीक है बच्चों कि यहां तरहेंगा रिपिटिशन इकॉस तो एंडिशन अब रिपिटिशन किस का हो सकता है वह मैंने आपको बता है आइका एक्स-का और सीज्ब्र एम-का आई और एक्स अब इसको भी याद करना बहुत इजी है आई जो भी जो भी वह टैंस के मल्टिपल है वान हो गया टैन हो गया तो गया तो गया तो बन कगा आई एक्स और एक्स टैन सी अंडर्ड एम तो यह नमबर रिपीट हो सकते हैं तो शेकिंड कॉन को बी हो गया है आई एक्स और सी अंडर्ड कैन वी रिपीटिड है और कितनी बार रिपीट हो सकते हैं मैक्सिमुम थ्री टाइम्स हम इनको जाहता से जाहता तीन बार ही रिपीट कर सकते हैं तीन से ज्यादा रिपीट नहीं कर सकते हैं और यहीं रिपीट हो सकते हैं और यह भी तीन बार रिपीट हो सकते हैं मैक्सिमुम इसके बाद रिपीट नहीं होंगे फैक्ता याद रहेगा टेक है और एक जीज अब अब जो इसमें से रिपीट नहीं हो सकते हैं वह कौन से हो सकते हैं वह था वी एल और डी यह नंबर रिपीट नहीं होते हैं होन से वी जो की फाइल के मल्टी पाले है वी एल और डी इस सिंबल्स कैन नॉट बीपीटिड ठीक है याद रहेगा बड़ा सिंपल सा है कैन नॉट बीपीटिड कि ठीक है बच्चो वी एल डी केन नॉट बी रिपीटिड यह हमारा आता है रूल लंबर वन याद रहेगा रिपीटिशन का मतलब होता है एडिशन रिपीट कौन-कौन से हो सकते हैं हमारे आई-एक-सी-एम जो के 10 के मल्टी पाल होते हैं तो यही रिपीट हो सकते हैं कित इन बार और कौन से नहीं हो सकते हैं वी एल डी यह रिपीट नहीं होंगे ठीक है बच्चो तो बच्चो यह हमने रूल देखे एबी सी अभी इन्हीं रूल्स पे छोटी सी एक्सराइस करता है फटा-फट ठीक है लेट्स अपोज मैंने लिखा आई इसका क्या मतलब है इसका मतलब है वान प्लस वान प्लस वान तो कितना हुआ थ्री फिक है ऐसे ही अब मैं यह देखता हूँ अगर मैं यह देख दूँ कर दूब है इसका क्या मतलब वह भाई बताओ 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 क्यों जिए एक्स का मतलब क्या है 10 है थीक है अब हेक्षों मेस कर दो ना तो Egyptian Francis 10 प्लस 10 कि इतना हुआ 20 ठीक है बच्चो एक्स एक्स मीन्स 10 प्लस 10 अब मुझे अच्छा एक बाद बताओ अब इक्स एक्स कर लिया है ना अब रहां कुरतें सी ओर सीसी इसका क्या मतलब help is ग्ला अंड्रेड मुझेन क्रों अगर एक इगक निवाद भी एक दो तीन चार चार सी हो सकते हैं नहीं हो सकते क्योंकि हम ने कहा था कि यह ओनली थ्री टैंग्स ही रिपीट हो सकते हैं चोती बार रिपीट नहीं होगा क्योंकि यह चार बार आ गया तो यह करेक्ट नंबर नहीं है यह रोमन नंबर करेक्ट नहीं है ऐसा नहीं हो सकता है पर रूल तो हम एक सी हटा देंगे ठीक है तो हम हेंट्रेड प्लस हेंड्रेड प्लस हेंड्रेड कितना हो गया थ्री हेंड्रेड ठीक है बच्चो कि ओके अच्छा मुझे एक बाद और बताओ अच्छा यह कितना होता है वी वी और वी यह कितना हुआ प्रियाम तुम बताओ यह तो नमबर इनी यह? क्यों? क्योंकि वी वी क्योंकि रूल में लिख़ा है कि वी ल एंडी कैनाट बी रिपीटेड शाबाश very good क्योंकि हमें किस किस को repeat कर सकते है I, X, C और M को ही repeat कर सकते है V, L, D तो repeat हो ही नहीं सकते तो ये तो गलत हो गया तो this is wrong ठीक है very good very good so अब हमने कॉन कॉन से रूल कवर कर लिए हमने ये repeat वाला कवर कर लिए अब हमने ये बता दिया कि यही repeat हो से यह भी हो गया यह नहीं repeat हो से वह भी कर लिया ठीक है दोस्तों कि अब हम देखेंगे कि अब कि काट है कि अब के तो रूल नंबर टू पढ़ते है रूल नंबर वन तो हमने अच्छे समझ लिया कौम से वाला मैं अगर बहुत सारी सिमबल लिखे है मत वह सारी सिमबल लिखेंगे ये पहचनना आफ उसका कंप्लींट उसका उसका जो हमें इंडियन नंबर करण छोंके निकालना है वह क्या निकलेगा हमें उसको पहचानना पड़ेगा व कर रूज के लिए उसके लेफ्ट वाला हूद सब्सक्राइब आ है श्री nic रूल टू यह है कि अगर अगर हमारा अगर दो बार वदब जो स्मॉलर और बड़ा नंबर और चोटा नंबर मानलो कि अगर हमने रूल वन रूल टू में क्या होता है अगर जो पहले वाला जो लेफ्ट में डिजिट लिखी हुई है मानलो हमने एक्स लिखा एक्स लिखा और और राइट साइड में हमारा पहले अगर हमारा अगर मानलो हमारे जो लेफ्ट साइड में लेफ्ट साइड में हमारा बड़ा नंबर जैसे की एल हो गया और हमारा राइट साइड में एक्स लिखा हुआ है या फिर अब लिखा हुआ है और फिर आई लिख गाले है या फिर हमारा ह्वाने लिखा हुआ है तुनौ है अब हमने यह पहचानना है कि अगर हमारा यह वाला लेफ्ट वाली साइड अगर बड़ा है बड़ा कैसे समझे हो क्योंकि इसकी वेल्यू जो है जो लेफ्ट वाली साइड की वैल्यू है तो फिप्टी हुई और यह एक्स है तो यह 10 हुआ यहीं कि जो लेफ्ट वाली साइड की वैल्यू जादा है और राइट वाली साइड की कम है तो लेफ्ट वाली साइड और यह वाली साइड में एडिशन हो जाएगा ठीक है ध्यान से देखना एडिशन कब होता है और सब्ट्रेक्शन कब होता है मैं रूल टू जो समझा रहा ह है कब addition होना है ठीक है और कब subtraction होना है ठीक है तो यह वाली side अगर यह बड़ा है अगर यह लेफटवाला सड़ बड़ा है और राइटवाला छोटा है तो हमारा हुगा addition ध्यान से सोचना फिरसे ध्यान से सुनना अगर लेफ्ट वाली साइड बड़ी है और राइट वाली साइड छोटी है तो हुमारा होगा एडिशन यही रूल नमबर टू है ठीक है तो इस एल की क्या वैल्यू है फिफ्टी प्लस 10 इसकी वैल्यू हो जाएगी 60 ठीक है ऐसे ही वी वी है मारा बड़ा ठीक है 5 और आई है हमारा 1 छोटा है 1 तो इसकी वैल्यू हो जाएगी तो हमारा एडिशन हो जाएगा और यह वोच जाएगा 6 ठीक है और यह हमारा जो दी है इसकी value है 500 और C है इसकी value है 100 क्योंकि left वाला बड़ा है और C हमाना जो छोटा है और तो फिर क्या हो जाएगा addition हो जाएगा और हमारा हो जाएगा 500 plus 100 equals to 600 right ठीक है बच्चो ध्यान से rule 2 जो है हमारा addition का rule है और rule 2 में addition में ये ध्यान रखना है addition कब होता है addition तब होता है जब हमारा left वाली side हमारी right वाली side से बड़ी होती है तब हमारा दोनों में addition हो जाता है ठीक है और तोर जब हमारा हमारा लेकर वाली साइड छोटी हो औरईट्वाली साइड सब्डाइट करते हैं वह हमारा रूल नमबर 2 में आता है उस ओर Schne १े यह प्रभार भुछेुर्ड एडिश्न का रुम था उसमें लेफ्ट वाईडी साइड बढ़ी होती है राइट वाली साइड छोटी होती है इस लिए उसको add कर दिया ठीक है र॒ल नंबर थ्री में छोटी होती है और एक वाली साइड बड़ी ऊठी है ठीक है और यह हमारा रूल नंबर थी में आ जाता है यह धियान रहेगा बच्चो रूल नंबर टू को मैं यह धियान से देखना रूल नमबर थ्री जो कि है सब्ट्रेक्शन का रूल ठीक है बच्चों ठीक है अब इसमें एक चीज़ ध्यान रखना जो हमारी लेफ्ट वाली साइड होती है जो हमारी लेफ्ट वाली साइड होती है मान लो अगर मैंने यहां पर आई रख दिया आई लिखा और यहां पर लिखा एक्स है यहां पर हमारा एक्स है और यहां आई है यहां यह लेफ्ट वाली साइड चोटी है और राइट वाली साइड बढ़ी है तो हमारा सब्ट्रेक्शन होगा ठीक है और एक चीज इसमें क्या होता है अमारी 10 में और यहां फ्यान सब्सक्राइब क्यों इसका नाई ना आएगा क्योंकि है अमारी डाइट व्यांस माने क्योंकि happiest माइनस होती ओत्ष stranger से 10-1 होगा तो यह नाइन जाएगा ठीक है बच्चों इसमें एक चीज ध्यान रखना है कि कि वी एल कि वी एल और डी यह कभी भी सब्ट्रेक्ट नहीं हो सकते हैं ठीक है कि यह कभी भी सब्ट्रेक्ट नहीं होते हैं ठीक है अगर मैं सोचू मैं यहां पर रख दूंगा तो यह एक्स में से माइनस हो जाएंगे नहीं होगा ऐसा यह गलत है कि यह गलत है वी एल डी आप नैवर बी सब्ट्रेक्टेड ठीक है ठीक है तो ओके और एक बात और है ना यह जो आई है यह अगली दो डिजिट में से माइनस हो सकते हैं और जो एक्स है यह अगली दो डिजिट में से माइनस हो सकते हैं और जो सी है वो ही अगली दो डिजिट से माइनस हो सकते हैं यह भी एक रूल है ठीक है तो क्या रूल है यह नौट सब्ट्रेक्टेड ठीक है यह तो नौट सब्ट्रेक्टेड हो गया अद्यक्त है रूल त्रीक के तीन पार्ट है एक तो लेफ्ट वाला हमारा छोटा होगा राइड वाले से ठीक है और वी अलडी कभी सब्ट्रेक्ट नहीं हो सकते हैं और तीसरा पार्ट क्या है तीसरा पार्ट हमारा यह है कि जो आई होगा वो हमेशा वी और एक से सब्ट्रेक्ट हो सकते हैं मीन्स अगर मैं आई को ऐसे लिख दूँ आई और एल यह नहीं हो सकते हिस्ज़ं में डी तो सब्ट्रेक्ट हो ही नहीं सकते हैं और बचे बुचे वह जो है आई एक्सी और आप यह दियान देना बच्चों कि जो आई है वह अगली दो डिजिट से ही सब्ट्रेक्ट हो सकते याने कि वी कि ऐसे वह सकते और एक स्लोल सकते है अगर मैं यहाई सोचू दो आइटो हो सकते हैं सब्लैक्ट किस से कि इस प्राम निए के जिए जुन दिख रहा हूं और ध्यान से वह पच्चे आई है अगर ना ध्यान आई फ्रॉं from V and X. ठीक है? और X from L and C. ठीक है? और C from D and M. ठीक है? यह rule number 3 है, यह हमारा subtraction का rule है. ठीक है? अगर left वाली side छोटी होती है, राइट वाली side बड़ी होती है, तो हम बड़ी वाली side से छोटी वाली side को subtract कर देते हैं. ठीक है? और ध्यान देना कि हमेशन जो left वाली side जो होती है, जो छोटी वाली side होती है, वो जो जो subtract होना होता है जिसको, वो ज़्यादा वो हो सकती है हमारी I, X, C और M, ठीक है? क्योंकि M सबसे बड़ी होती है, इसलिए वो subtract होती ही नहीं जादाता है, उसलिए M को हम इस तरफ रखती ही नहीं, वो किसे subtract होगा, ठीक है? तो इसलिए I, X, C के लिए rule बना है, I जो subtract होगा, वो सिर्फ और सिर्फ V और X से ही होगा, और X जो होगा, सब्ट्रेंट वो L और C से ही होगा, और जो C होगा, वो D और M से ही होगा, यह rule है, ठीक है न, इसको हमें याद करना ही पड़ेगा, अगर हमें Roman number समझने हैं, तो यह यह जो कुछ rules हैं, यह हमें समझने पड़ेगे, तब ही हम इनके numbers को अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है, और I, X, C, अब आप ध्याद से देखना, अगर मैं I को I और L लिख दू, है न, अगर मैं सोचों कि I को I और L लिख दो, I हमेशा F E और X से ही माइनस हो सकता है, तो I और L लिख दू, तो वो गलत number कहलाएगा, वो 49 नहीं बन सकता, वो 50 माइनस बन नहीं बनेगा, ठीक है, क्योंकि I को हम L से नहीं घटा सकते हैं, आई को सिर्फ और सिर्फ बी और X से घटा सकते हैं, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, तो L जो होगा, उसमें से हम क्या करेंगे, पहले तो X घटाएंगे, तो यानिकि 50 माइनस 40 हो जाएगा, ठीक है, इतना घटा करो, उसमें से हमें 5, उसके आगे 2 प्लस लिख देंगे, इसे छोटे वाले हैं वो इस साइड लिख देंगे, तो एडिशन हो जाएगा, ठीक है, और जब वो एडिशन हो जाएगा, 45, 45, दो नमबर आ जाएगे, है ना, और और फिर हम आई को उससे लेफ्ट में लिख देंगे, यानि कि हम इस तरीके से लिख देंगे, हम क्या काम करेंगे, अगर हमें 49 भी लिखना है, तो हम क्या काम करेंगे, तो हम लिख देंगे, पहले लिखेंगे हमारा L, जो कि हमारा विश्टी बन गया, यह हमारा बन गया, फॉटी गुरीत थीक यहां हम हमारा फॉटी और यहिए, थेक है अब हम ने काम करा अगर हम इसना 49 बनाना है तो यह में कि आवारा तो यह कितना में 45 है आप अब हमें बनाना 49 अभी में 4 और एड़ करना है क्या कर देंगे इसमें है यह इन खो दो चाहिए है लुदना कि यह माइन सब्सक्राइब सब्सक्राइब हो जाएगा यह फोर बन गया यह लेफ्ट में राइट में अभी हमें यह देखना है कि यह देखो जोंसा भी बड़ा होता है वह लेफ्ट वाले को अगर छोटा है तो वह से माइनस हो जाता है माइनस करके यह तो बन गया 40 यह तो बन गया 40 कि यह बन गया 5 क्योंकि यह राइट साइड में 5 इसलिए ठीक है आप यह दो को आप यह को अलग से सब्सक्राइब करेंगे क्योंकि अपने अपने बाजू वाले से ही माइनस हो सकता है है तो दोस्तों तो हम यहां एक्जांपल लिगते हैं सिंपल सा एक्जांपल देखते हैं हम अगर 49 लिखना है तो कैसे लिखेंगे इसको अब उसमें से घटाना एक्स तो एक्स को इदर लिखेंगे गड़ गया यह तो 40 बन गया अब हमें लेना है 9 तो ऐसे हम पहले बड़ा नंबर लेंगे फिर छोटा नंबर लेंगे तो फिर हमने बड़ा नंबर लिया ऑगया एक्स और उने से एक घटाना है तो हमारा वंगे नाइन ये तो मारा ओघा फॉट्टी तो तो यह प्लस में आएगा उन्क यह भेशल थोटा है तो यह अपने आप उसमें यह वन यह नाइन क्योंकि नाइट यह तो आप जानते ही हो क्योंकि आई जो है वह वी और एक्स में से घट सकता है ठीक है आई को हमने एक्स घटाया यह टैन यह वन है टैन में से वन माइनस हुआ तो यह ना गया है आप एक्स मानेसख तो यह 40 आगया क्या टैन में से टैन मानेसख हो तो यह पूंटि यह वेलुई कि क्या बनी है मारी है कि हमने अब और करना है हमें मायनिस करना यह की प्लस करना है कि अब कुसे हमें कैसे करेंगे तीयों को करें इस रूल नमबर फोर के एकॉर्डिंग अगर दो बड़े नमबर में से मीन्स तू बिग नमबर यहां बिग है यहां भी बिग है और यहां स्मॉल है ठीक है बिग स्मॉल बिग मतलब कोच भी हो सकता है मतलो एक्स है गया आई हो गया और एक्स आगया तो बिग है स्मॉल है और फिर बिग है मतलब अगर कोई भी तीन डिजिट हमें मिलती है जैसे कि एक्स आई और एक्स मीन्स एक्स भी बड़ा है यहां भी बड़ा है और आई स्मॉल है ठीक है है मानलो एक्स आई वी मान लो ठीक है मैं एक्जाम्पल लेता हूं एक्स आई और वी चुमकरा है वह एक्स आई और वी मैंने एक्स यह तीन बिजिट आ गए खत्टी आ गए अब हमें हम से उने करना है कि हम इस वाले को इसमें से करेंगे यह वाले को इससे प्लस करेंगे इसे प्लस करेंगे क्या हुआ को हमारे जो रूस समय समस्जाते एवी यह वाला स्फि mês आपने वाले सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना है यह थ्यान रखना डीच वाला नंबर अपने तो इस से पहले माइनस होएगा तो से प्लस ना होकर के अपने पहले वाले से से प्लस नहों करके पहले मांइन अगा क्या होगा माइना मेगा पहले सब्ट्रेक्ट होगा बाद में तर जाएगा कि अगर उसका राइड व्वाला बड़ा है तो सबसे पहले सब्ट्रेक्ट होगा क्या होगा सबसे पहले सब्ट्रेक्ट होगा मतला यह जो इसकी वैल्यू थिस फाइब यह और यह टैन तो क्या बदो हो इसका यह बनेगा यह जो वन है इस फाइब से माइनस हो जाएगा तो यह बचेगा 4 इंदर आंजये प्लस यह क्या बन जाएगा 14 है ठीक है यह वाला जो बन है इसमें से जाके माइनस हो गया पहले फिर बच गया 4 फिर जाकर क्योंकि यहां पे बड़ा है और यहां पे छोटा है इसलिए वह एडिशन हो गया ठीक है इसलिए 14 आ गया ध्यान रहेगा यह सारे रुन्स बहुत ही इंपोर्टन रूल नम्बर वन किसके लिए होता है रिपिटिशन का मतलब अडिशन कोण कोण से रिपिट हो इस। पर 5 इंद्वं हैं 5 i XC और 7 यही नमबर रिपीट हो सकते हैं कितनी भारी रूसकते हैं तीन बार कितनी बार तीन बार और कौन से नंबर रिपीट नहीं होते हैं वी एल दी यह नंबर रिपीट नहीं होते हैं अब फिर दूसरा रूल क्या आता है एडिशन का रूल आता है अगर अगर लेफ्ट वाली साइड अगर लेफ्ट वाली साइड बड़ी होती है और राइट वाली स साइड से रेफ्ट साइड को एड कर देते हैं ठीक है और ओर है देखना की जो में एड करते हैं कि यह ठीड होता है फॉर्मूला बहुत ग्रूल सिंपल है जोकी इस थ्यूप्रेक्षिन का रूल एक है अगर लेफ्टवालीuin साइड हमारी छोटी होती है लेफ्ट वाली साइड थी हो जाती और लेफ्ट वाली साइड जो कि सब्ट्रेक्ट होती है वो कौन सी हो सकती है आई हो सकती है एक्स हो सकती है सी हो सकती है और एक्ची ध्यान देना क्या बोलते हैं जो आई होती है वो हमेशा वी और एक्स से ही सब्ट्रेक्ट हो सकती है और जो झाल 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 झाल